राष्ट्रमंडल खेल 2022 का समापन हो चुका है। भारत ने कुल मिला के इकसठ पदक जीते, जिसमें कि 22 स्वर्ण पदक शामिल हैं। और फ्रेंड्स, ये जो राष्ट्रमंडल खेल 2022 है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। और फ्रेंड्स, यकीन मानिए, ये जो राष्ट्रमंडल खेल 2022 हुआ है, ये इसका संपूर्ण वीडियो है। मतलब फ्रेंड्स, एग्जाम में ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा जो मैंने आपको अपनी वीडियो में नहीं करवाया होगा। तो पूरा वीडियो फ्रेंड्स आप जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी, बर्मिंघम शहर में। बर्मिंघम शहर में राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन हुआ है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें बर्मिंघम शहर की, ये इंग्लैंड देश का एक शहर है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, राष्ट्रमंडल खेल को हम कॉमनवेल्थ गेम्स के नाम से भी जानते हैं। और आपसे एग्जाम में क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि जो 2022 में राष्ट्रमंडल खेल खेला गया है, कौन सा संस्करण है? बाईसवां संस्करण है, यानी बाईसवां एडिशन है। तो फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए कि बाईसवां से जो पहले जो इक्कीसवां संस्करण था वो कहाँ पर खेला गया था। तो इक्कीसवां संस्करण खेला गया था गोल्ड कोस्ट में, ठीक है। कहाँ पर? गोल्ड कोस्ट शहर जो कि है ऑस्ट्रेलिया देश में, यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। गोल्ड कोस्ट शहर इक्कीस शहर और ऑस्ट्रेलिया देश में स्थित है। और अगर आपसे एग्जाम में ये पूछें कि बाईसवां का जो अगला संस्करण है जो कि है तेईसवां संस्करण, वो कहाँ पर खेला जाएगा फ्रेंड्स? तो तेईसवां संस्करण खेला जाएगा विक्टोरिया में। और विक्टोरिया कहाँ पर फ्रेंड्स? विक्टोरिया भी ऑस्ट्रेलिया में है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सबसे ज़्यादा पदक किस देश ने जीते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश ने फ्रेंड्स राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके सामने ऑस्ट्रेलिया का फ्लैग है, ठीक है। अब हम मेडल चार्ट में देख लेते हैं कि मैंने आपको बताया है कि ऑस्ट्रेलिया ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया ने कितने पदक जीते हैं, उसमें कितने गोल्ड है, कितने सिल्वर है, कितने ब्रॉन्ज है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये टॉप फाइव है मेडल टैली का। तो इसमें आप देख सकते हो कि ऑस्ट्रेलिया जो है नंबर एक पे है। ऑस्ट्रेलिया ने फ्रेंड्स कुल मेडल जीते हैं एक सौ अठहत्तर। आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि ऑस्ट्रेलिया ने कितने मेडल जीते हैं, एक सौ अठहत्तर मेडल जीते हैं। और वहीं मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया ने सबसे ज़्यादा गोल्ड भी जीते हैं। तो गोल्ड कितने जीते हैं? सिक्सटी सेवन, यानी कि सड़सठ गोल्ड मेडल हैं। सत्तावन कितने हैं? सत्तावन है रजत पदक और चौवन क्या है? ब्रॉन्ज मेडल, यानी कि कांस्य पदक। ये आपको याद रखना है। दूसरे नंबर पे फ्रेंड्स इंग्लैंड है। इंग्लैंड ने कुल पदक जीते हैं एक सौ तिहत्तर।
और इंग्लैंड ने कुल छप्पन स्वर्ण पदक जीते हैं, चौंसठ रजत पदक जीते हैं और तिरपन कांस्य पदक जीते हैं। वहीं अगर हम बात करें तीसरे स्थान की तो कनाडा तीसरे स्थान पे है, कुल पदक जीते हैं बानवे, छब्बीस जिसमें कि स्वर्ण है, बत्तीस रजत है और चौंतीस क्या है, कांस्य है। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं हमारे प्यारे भारत की, तो जो हमारा देश भारत है फ्रेंड्स, इसने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है इस खेल में। तो भारत रहा है फ्रेंड्स चौथे स्थान पर। भारत ने फ्रेंड्स कुल मिलाकर इकसठ पदक जीते हैं फ्रेंड्स, जो कि कम नहीं है, काफ़ी ज़्यादा पदक जीते हैं भारत ने इसमें। इकसठ पदक है जिसमें कि बाईस है फ्रेंड्स स्वर्ण पदक, सोलह है रजत पदक और तेईस है कांस्य पदक। ये आपको याद रखना है। अब हम इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझ लेते हैं। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं ऑस्ट्रेलिया देश ने। ऑस्ट्रेलिया ने कुल 178 पदक जीते हैं जिसमें कि सड़सठ स्वर्ण पदक है यानी कि सड़सठ गोल्ड है, सत्तावन रजत है और चौवन कांस्य पदक शामिल है। भारत पदक तालिका में इकसठ पदक जिसमें कि 22 स्वर्ण है, 16 रजत है, 23 कांस्य है के साथ चौथे स्थान पर रहा। ये आपको याद रखना है। आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि पहले नंबर पे तो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया ने कितने मेडल जीते हैं ये भी एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे। भारत का स्थान क्या रहा है, भारत ने कौन सा पदक जीता है, भारत ने कितने पदक जीते हैं ये भी एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी, भारत ने कुल मिलाकर इकसठ पदक जीते हैं। ये आपको याद रखना है। आप फ्रेंड्स ये चीज़ मेडल चार्ट से देख सकते हो। भारत जो है चौथे स्थान पे रहा है। भारत ने कुल पदक जीते हैं इकसठ, जो कि हमारे क्वेश्चन का आंसर भी था। ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाएगा अगले चार साल तक अगर आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो, जब तक अगले वाला नहीं हो जाता। तो अगले वाला कब होगा फ्रेंड्स? अगले बार 2026 में होगा, ठीक है। और भारत ने कुल 22 गोल्ड मेडल जीते हैं, 16 इसमें सिल्वर है और 23 क्या है इसमें ब्रॉन्ज मेडल है। ये आपको याद रखना है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत कुल इकसठ पदक जीते हैं, जिसमें कि चौथे स्थान पर भारत रहा है, 22 गोल्ड है, 16 रजत है और 23 क्या है कांस्य पदक है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जो कि 67 है, किस देश ने जीते हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया ने सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड जीता है। यहाँ पे आप देख सकते हो 67 गोल्ड है। यही हमारे क्वेश्चन का क्या था फ्रेंड्स, आंसर था। इंपॉर्टेंट पॉइंट इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं फ्रेंड्स। मैंने आपको ये बताया कि सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक यानी गोल्ड जीता है ऑस्ट्रेलिया ने, कितना? सड़सठ। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा रजत पदक किसने जीता है? इंग्लैंड देश की टीम ने जीता है, कितने? चौंसठ रजत पदक जीता है। रजत को हम सिल्वर भी बोलते हैं। सबसे ज़्यादा कांस्य पदक जीता है ऑस्ट्रेलिया देश ने, कितना? चौवन। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कब से कब तक हुआ है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, 28 जुलाई 2022 से 8 अगस्त 2022 तक राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन हुआ है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 को फ्रेंड्स बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 के नाम से भी जाना जाता है।
अगला क्वेश्चन, हर साल इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 का शुभंकर क्या है? सही आंसर है option A Perry the bull. Perry the bull जो है ये राष्ट्रमंडल खेल 2022 का शुभंकर है या बोल सकते हो मैस्कॉट है। यहाँ फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फोटो में ये पैरी द बुल जो कि शुभंकर जो राष्ट्रमंडल खेल 2022 का है वो आप देख सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल 2022 के उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी उपयुक्त ए और बी, यानी कि पीवी सिंधु जो कि बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, मनप्रीत सिंह जो कि हॉकी खिलाड़ी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो राइट हैंड साइड है ये पीवी सिंधु जी हैं जो कि बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं और लेफ्ट हैंड साइड है मनप्रीत सिंह जो कि हॉकी के खिलाड़ी हैं। यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हो। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 के समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी कि अंचता शरत कमल और निखत जरीन। अंचता शरत कमल और निखत जरीन जो है फ्रेंड्स ये राष्ट्रमंडल खेल 2022 के समापन समारोह में भारत भारत के ध्वजवाहक थे, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स मैं आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ। हमारी ना करंट अफेयर की बुक लॉन्च हो चुकी है। फ्रेंड्स आप सभी की डिमांड आ रही थी कि हमारी अर्धवार्षिकी किताब 2022 की, तो friends Ravi current affairs book के नाम से हमारी बुक लॉन्च हुई है। अर्धवार्षिकी किताब है ये और हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है फ्रेंड्स, ठीक है। लास्ट सिक्स मंथ के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें हमने टॉपिक वाइज कवर कर दिए हैं। अब तक की फ्रेंड्स सबसे बेस्ट बुक है ये मार्केट में। तो फ्रेंड्स आप इस बुक को फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो, ठीक है। फ्लिपकार्ट पर जाना है आपको और Ravi current affairs बुक को सर्च करना है। और मैं फ्रेंड्स आपको यकीन दिलाता हूँ इससे बेस्ट बुक करंट अफेयर्स के लिए अब तक आपको कोई भी मार्केट में नहीं मिलेगी। मतलब फ्रेंड्स इतने ईजी लैंग्वेज में हमने समझाया है, सभी क्वेश्चन को हमने टॉपिक वाइज रखा है, एक भी क्वेश्चन फ्रेंड्स हमने स्किप नहीं किया है ताकि फ्रेंड्स आपको एग्जाम में कोई दिक्कत हो। तो आप इस बुक को जरूर बाय करना अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। Ravi current affairs बुक ये आपने याद रखना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए मीराबाई चानू। मीराबाई चानू जो कि फ्रेंड्स भारोत्तोलन की खिलाड़ी हैं, इन्होंने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, पहला गोल्ड जीता है, ये आपको याद रखना है। वर्ष 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? मैंने आपको ऊपर ही बताया था इसका आंसर, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन ए बाईसवां। वर्ष 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों का बाईसवां संस्करण आयोजित हुआ है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स ये तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है, 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों के बेसिक से, ठीक है। तो अब हम कुछ क्वेश्चन जान लेते हैं जो पहला राष्ट्रमंडल खेल हुआ था उससे जुड़े हुए, क्योंकि ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल पहली बार कब आयोजित हुए थे? काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है ये। सही आंसर है ऑप्शन सी वर्ष 1930 में। वर्ष 1930 में राष्ट्रमंडल खेल पहली बार आयोजित हुए थे। राष्ट्रमंडल खेल या कॉमनवेल्थ गेम्स एक अंतर्राष्ट्रीय बहुखेल प्रतियोगिता है जिसमें राष्ट्रमंडल देशों के एथलीट शामिल होते हैं। यह आयोजन पहली बार 1930 में हुआ था, तब तथा तब से हर साल हर चार साल बाद इसका आयोजन होता है, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, राष्ट्रमंडल खेलों को 1930 से 1950 तक ब्रिटिश एम्पायर गेम्स के नाम से जाना जाता था। आपसे फ्रेंड्स एग्जाम में पूछेंगे कि राष्ट्रमंडल खेलों को शुरुआत में किस नाम से जाना जाता था, तो आपका आंसर होगा ब्रिटिश एम्पायर गेम। और उसके बाद उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ छियासठ तक British Empire and Commonwealth Games के नाम से जाने लगा, जाना लगा। उसके बाद फ्रेंड्स उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक ब्रिटिश कॉमनवेल्थ गेम्स के नाम से जाना जाता था। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल पहली बार कहाँ आयोजित हुए थे? देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या करवाया है कि पहली बार जो राष्ट्रमंडल खेल थे 1930 में आयोजित हुए थे। अब क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि कहाँ पर आयोजित किए गए थे, तो इसका सही आंसर होगा option B Hamilton, Canada. Canada का जो शहर है फ्रेंड्स हैमिल्टन, यहाँ पर राष्ट्रमंडल खेल यानी कि कॉमनवेल्थ गेम्स पहली बार आयोजित किए गए थे। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो का कंटेंट पसंद आ रहा है, क्वालिटी पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। फ्रेंड्स मेरी कोशिश हमेशा ये रहती है कोई भी कंटेंट लेकर आऊँ, कंप्लीट लेकर आऊँ, ताकि आपको किसी और सोर्सेज पर डिपेंड होने की ज़रूरत ना पड़े। और फ्रेंड्स आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, चाहे वो Polity का हो, चाहे History का हो, चाहे Geography का हो, चाहे Economics का हो, चाहे General Science का हो, कोई भी टॉपिक आपने पढ़ना है बस आप कमेंट करिए, मैं आपके लिए वो वीडियो जरूर लेकर आऊँगा। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल कितने वर्षों के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं? तो सही आंसर इसका ऑप्शन बी, चार वर्षों के अंतराल पर आयोजित होता है राष्ट्रमंडल खेल, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में कब भाग लिया था? सही आंसर है ऑप्शन बी 1934 लंदन राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें पूछा गया कि भारत कब, भारत ने कब हिस्सा लिया था पहली बार राष्ट्रमंडल खेल में, 1934 आंसर होगा, जो कि आयोजित हुआ था लंदन में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, प्रतिवर्ष राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड्स आप एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन देखते हो कॉमनवेल्थ डे या राष्ट्रमंडल दिवस, तो ये कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए 24 मई को। 24 मई को फ्रेंड्स हर साल राष्ट्रमंडल दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, किस देश में सबसे ज़्यादा, किस देश ने सबसे ज़्यादा बार राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुए हैं? तो किस देश में सबसे ज़्यादा आयोजित हुए हैं? तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया देश में सबसे ज़्यादा बार राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुए हैं, कुल आयोजित हुए हैं पाँच बार, ये भी आपको याद रखना है। और राष्ट्रमंडल देशों का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? अगर एग्जाम में आपसे पूछ लें तो सही आंसर है option B London United Kingdom में राष्ट्रमंडल देशों का मुख्यालय स्थित है। राष्ट्रमंडल देशों की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन बी 11 दिसंबर 1931 में राष्ट्रमंडल देशों की स्थापना हुई थी।
अगला क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राष्ट्रमंडल देशों में 200 स्वर्ण पदक जीतने वाला चौथा देश कौन सा बना है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए भारत। हमारा प्यारा भारत जो है फ्रेंड्स, ये राष्ट्रमंडल खेलों में 200 स्वर्ण यानी कि 200 गोल्ड जीतने वाला चौथा देश बन गया है, ये आपको याद रखना है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया कि चौथा देश भारत बना है 200 स्वर्ण पदक जीतने वाला। तो हम टॉप थ्री भी देख लेते हैं, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो टॉप तीन देश हैं, ऑस्ट्रेलिया नंबर एक पे, ऑस्ट्रेलिया कुल मिला के एक हज़ार तीन स्वर्ण पदक जीते हैं। वहीं अगर हम बात करें इंग्लैंड, इंग्लैंड सात सौ तिहत्तर स्वर्ण पदक के साथ दूसरे स्थान पे है। कनाडा 510 स्वर्ण पदक के साथ तीसरे स्थान पे है। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता क्या बनता है फ्रेंड्स, आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि कि कौन सा देश है जिसने कि सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं राष्ट्रमंडल खेलों में, या बोल सकते हो कि एक हज़ार से ज़्यादा स्वर्ण पदक जीते हैं, तो आपका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया देश। ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाएगा आपसे। और फ्रेंड्स, हमारा जो करंट अफेयर का चैनल है जिसका नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि, उसे आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, current affairs by Ravi YouTube channel को। यहाँ फ्रेंड्स डेली करंट अफेयर की वीडियो आती है, डिटेल में फ्री पीडीएफ दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रमंडल खेल किस वर्ष आयोजित हुए थे? तो फ्रेंड्स आप ये फोटो से समझ सकते हो, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी 2010 में। वर्ष 2010 में फ्रेंड्स पहली बार राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुए थे। कहाँ पर आयोजित हुआ था? दिल्ली में आयोजित हुआ था। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2010 में भारत में आयोजित राष्ट्रमंडल खेलों का कौन सा संस्करण था? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए उन्नीसवां संस्करण था। 2010 में जो फ्रेंड्स भारत में राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुआ था। अगला क्वेश्चन, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल 2018 कहाँ आयोजित हुए थे? देखो फ्रेंड्स, ये मैं आपको क्यों करवा रहा हूँ, आज की डेट में जो फ्रेंड्स अभी जो हुआ है कॉमनवेल्थ गेम यानी राष्ट्रमंडल खेल 2022 में हुआ है, संस्करण कौन सा है? बाईसवां संस्करण है। तो पिछले वाला और अगले वाला इंपॉर्टेंट होता है। तो पिछला वाला कब हुआ था? चार साल पहले हुआ होगा, कब हुआ होगा? 2018 में। तो ये कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था friends option A Gold Coast Australia. Gold Coast Australia में फ्रेंड्स इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018 आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो फ्रेंड्स अगले वाला भी इंपॉर्टेंट होता है, तो अगले वाला कब होगा? चार साल के बाद होगा, यानी 2026 में होगा, ठीक है। तो ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वही हमारा क्वेश्चन आ गया है कि तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2026 कहाँ आयोजित किए जाएंगे? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में। विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2026 आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेलों में सर्वप्रथम किस खिलाड़ी ने भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता था? सही आंसर है ऑप्शन ए मिल्खा सिंह ने जीता था, जो कि एथलीट थे। मिल्खा सिंह ने उन्नीस सौ अट्ठावन के कार्डिफ में स्वर्ण पदक जीता था। अगला क्वेश्चन, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कितने देश के एथलीट्स ने भाग लिया है? सही आंसर है ऑप्शन ए बहत्तर। बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बहत्तर देश के एथलीटों ने एथलीट एथलेटिक्स खिलाड़ी ने भाग लिया है, ये आपको याद रखना है।
बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 अलेक्जेंडर स्टेडियम इंग्लैंड में खेले गए हैं, ये भी आपको याद रखना है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कुल 213 भारतीय खिलाड़ियों ने भाग लिया है, जिसमें कि 107 पुरुष खिलाड़ी हैं और 106 महिला खिलाड़ी शामिल हैं। और सबसे ज़्यादा अड़तीस खिलाड़ी किस किस राज्य से हैं? हरियाणा राज्य से। अगला क्वेश्चन, भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों में किन वर्षों में भाग नहीं लिया था? सही आंसर है ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी। 1930, 1950, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ छियासी, इन चार वर्षों में भाग नहीं लिया था भारत ने। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल किस वर्ष आयोजित नहीं किए गए थे? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, उपयुक्त ए और बी, यानी कि 1942 और 1946, इन दो वर्षों में राष्ट्रमंडल खेल जो हैं वो आयोजित नहीं किए गए थे, ये आपको याद रखना है। बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भाग लेने वाली भारत की सबसे कम उम्र की एथलीट कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए, अनाहत सिंह। अनाहत सिंह जिनकी उम्र 14 वर्ष है फ्रेंड्स, इन्हों ये सबसे कम उम्र की एथलीट बनी है। अनाहत सिंह जो है फ्रेंड्स स्क्वैश खेल के खिलाड़ी हैं, ये अभी आपको याद रखना है। और एक क्वेश्चन एग्जाम में आपसे और पूछा जाएगा, सबसे ज़्यादा उम्र दराज के खिलाड़ी कौन है? सुनील बहादुर, जिनकी उम्र है 45 वर्ष। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए किस खिलाड़ी ने पहला पदक जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, संकेत महादेव सरगर। संकेत महादेव सरगर ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला पदक जीता है, ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने फ्रेंड्स रजत पदक जीता है, ये भी आपको याद रखना है। और भारोत्तोलन खेल से इनका संबंध है। अगला क्वेश्चन, Commonwealth Games 2022 में भारत के किस खिलाड़ी ने इतिहास में पहली बार ऊंची कूद में कांस्य पदक जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, तेजस्विन शंकर। तेजस्विन शंकर ने पहली बार ऊंची कूद में कांस्य पदक जीता है। देखो और फ्रेंड्स, हम सभी पदक विजेताओं की सूची देख लेते हैं। 22 स्वर्ण पदक हैं जीते गए हैं भारत की तरफ से। फ्रेंड्स को आप साथ साथ में कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहले है मीराबाई चानू, मणिपुर की हैं फ्रेंड्स ये, भारोत्तोलन खेल से इनका संबंध है और इन्होंने महिला उनचास किलोग्राम में ये पदक जीता है। नेक्स्ट है जेरेमी लाल रिनुंगा, मिजोरम मिजोरम के हैं ये, भारोत्तोलन में इन्होंने पुरुष सड़सठ किलोग्राम में ये पदक जीता है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो किस कैटेगरी में जीता है इन्होंने, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है अंचिता शूली, पश्चिम बंगाल के का है फ्रेंड्स के हैं ये फ्रेंड्स, भारोत्तोलन खेल में इन्होंने पदक जीता है और पुरुष तिहत्तर किलोग्राम में इन्होंने ये पदक जीता है। नेक्स्ट है भारत की स्टार पीवी सिंधु, ये हैदराबाद की हैं, बैडमिंटन में इन्होंने पदक जीता है, ठीक है, और महिला एकल में जीता है। नेक्स्ट है बजरंग पुनिया, हरियाणा के हैं, कुश्ती में जीता है इन्होंने स्वर्ण पदक और पुरुष फ्री स्टाइल पैंसठ किलोग्राम कैटेगरी में इन्होंने जीता है। नेक्स्ट है साक्षी मलिक, ये हरियाणा की हैं, इन्होंने भी कुश्ती में जीता है और महिला फ्री स्टाइल बासठ किलोग्राम में ये जीता है।
नेक्स्ट है दीपक पुनिया, हरियाणा के हैं ये। नेक्स्ट है रवि कुमार दहिया, हरियाणा के हैं। विनेश फोगाट। नेक्स्ट है नवीन सिहाग, भावना हसमुख भाई पटेल। नेक्स्ट है नीतू घंघास, अमित पंघाल, निखत जरीन, लक्ष्य सेन, चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज, रंकी रेड्डी। नेक्स्ट है शरद कमल, श्रीजा अकुला, अंचता शरत, एल्डोस पॉल, हरमीत देसाई, जिन्होंने कि टेबल टेनिस में जीता है फ्रेंड्स। साथ में शानिया शेट्टी, शरद कमल और जी साथियान। लवली चौबे, रूपा रानी तिर्की, पिंकी और नयन मोनी सेकिया ने भी जीता है फ्रेंड्स। उसके बाद सुधीर हैं जो कि हरियाणा के हैं, इन्होंने पैरा पावर लिफ्टिंग में जीता है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स सोलह रजत पदक विजेताओं के नाम देख लेते हैं। संकेत सरगर, बिंदिया रानी देवी, सुशीला देवी, विकास ठाकुर, भारतीय बैडमिंटन टीम, तुलिका मान, मुरली श्रीशंकर, अंशु मलिक, प्रियंका गोस्वामी, अविनाश साबले, पुरुष लॉन बॉल टेनिस ने भी जीता है फ्रेंड्स। अब्दुल्ला अबू बकर ने, शरद कमल जी साथियान, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने जीता है। सागर अहलावत ने जीता है और भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जीता है रजत पदक। अब हम जान लेते हैं कांस्य पदक विजेताओं की सूची। गुरु राजा पुजारी, विजय कुमार यादव, हरजिंदर कौर, लवप्रीत सिंह, सौरभ घोषाल, गुरदीप सिंह, तेजस्वन शंकर, दिव्या काकरन। फिर साथ साथ में ना जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि किस कैटेगरी में जीता है और किस खेल से इनका संबंध है फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट है मोहित ग्रेवाल, जैस्मीन लंबोरिया, पूजा गहलोत, पूजा सिहाग। नेक्स्ट है मोहम्मद हुसामुद्दीन, दीपक नेहरा, रोहित टॉक्स, सोनलबेन पटेल, महिला हॉकी टीम ने भी जीता है। संदीप कुमार, अनुरानी, सौरभ घोषाल, दीपिका किदाम्बी श्रीकांत, त्रिशा जॉली और पुलेला गायत्री गोपीचंद, साथियान। नेक्स्ट है साथियान गन्ना शेखरन। ठीक है फ्रेंड्स, इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हुई है, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, कंटेंट पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। और जो हमारी बुक है फ्रेंड्स फ्लिपकार्ट पे आ चुकी है, हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है, उसे आप बाय कर सकते हो। साथ ही फ्रेंड्स अपने एग्जाम की तैयारी को आप और ज़्यादा मजबूत कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अब आपके दो क्वेश्चन का टेस्ट है, इसका आंसर आपने कॉमेंट बॉक्स में देना है। राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस का आयोजन कहाँ हुआ है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सबसे ज़्यादा पदक किस देश ने जीते हैं? चार ऑप्शन हैं आपके पास। फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। मिलते हैं फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.